तो गाइस देखिए, Bihar police constable एग्ज़ाम की एग्ज़ाम डेट आ चुकी है। उसके लिए हम लोग हिंदी के Expected Question देखेंगे, क्योंकि 7 अगस्त से आपके Bihar Police Constable के एग्ज़ाम स्टार्ट हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहूँगा, जो लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस आज के सेशन में पहला क्वेश्चन है, संरचना शब्द के लिए कौन सा पर्याय शब्द अनुचित है? तो देखिए, अनुचित मतलब गलत है। तो देखिए, संरचना के लिए अनुचित जो है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, उद्भावना। ये जो है पर्याय अनुचित है। बाकी के तीन आपके सही हैं, जैसे कि संरचना के लिए हो जाएगा रचना विन्यास, विरचित और संगठना। अगला है सच्छास्त्र का उचित विच्छेद निम्न में से कौन सा है? चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो इसमें से हो जाएगा ऑप्शन सी सतधन शास्त्र। तो ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है कौटिल्य का विलोम शब्द है। कौटिल्य का विलोम शब्द क्या होता है? चार ऑप्शन है, तो इसमें से आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी आर्जव। क्या हो जाएगा? आर्जव। अगला है अब पढ़कर क्या होगा, इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? तो चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, अब पढ़कर क्या होगा इस वाक्य में कौन सी क्रिया है? ऑप्शन बी पूर्वकालिक क्रिया। अगला है किस वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ तालु से है? कंठ तालु से है, ऑप्शन है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो एक एक ऑप्शन चेक करते हैं। पहला देखते हैं, तूफान आने का संदेश संदेह है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन भी चेक करते हैं, अनेक निरपराध दंड के भागी हुए, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा, option B is right answer. अगला देख लेते हैं, जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? जुगुप्सा जो है ऑप्शन बी हो जाएगा, बीभत्स रस का स्थायी भाव है। अगला है निधन कलंक का सही संधि शब्द कौन सा है? तो देखिए चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, इसमें से हो जाएगा ऑप्शन सी निष्कलंक, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, अगला है सूरदास किस रस के कवि हैं?
तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? सूरदास किस रस के कवि हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी, वात्सल्य रस के कवि हैं सूरदास। अगला, राष्ट्रगान के रचयिता कौन है? चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, रविंद्रनाथ ठाकुर। अगला निर्देश है प्रश्न संख्या इकसठ से बासठ के लिए। आगे कहता है नीचे दिए गए वाक्यों के एक खंड में त्रुटि है, उसे छांटिए। तो देखिए जैसे कि इकसठवा है, इसमें आपको त्रुटि छांटनी है। ओके, तो पहला देखते हैं ऑप्शन ए, शीर्षक को छोटा, ये तो सही है। आकर्षक और विषय से, ये भी सही है। फिर है संबद्ध रखना चाहिए, तो संबद्ध आपका ये आपके इसमें आपकी त्रुटि हो जाएगी। ओके, तो option C is right answer. अगला है बासठवा, ऑप्शन ए समय का सदुपयोग, ये तो आपका सही है, ये आपका सही है कि गलत है? तो सदुपयोग ये आपका गलत हो जाएगा, बाकी के तीन आपके सही हो जाएंगे। तो option A is right answer. अब प्रश्न संख्या तिरसठ से चौंसठ के लिए निर्देश है, नीचे एक एक शब्द की वर्तनी के अनेक रूप प्रस्तुत हैं, शुद्ध वर्तनी का चयन करना है आपको। जैसे कि तिरसठवा है, इसमें शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? तो ऑप्शन ए श्रृंगार को ऑप्शन ए की तरह लिखते हैं, ना कि ऑप्शन बी, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी की तरह। तो option A is right answer. अब चौंसठवें में आपको बताना है, तो देखिए चौंसठवें में नक्षत्र को ऑप्शन बी की तरह लिखते हैं, ना कि ऑप्शन ए, ऑप्शन सी और ऑप्शन डी की तरह। तो option B is right answer. अब है निर्देश प्रश्न संख्या पैंसठ से छाछठ के लिए, नीचे एक एक शब्दों के विपरीतार्थक शब्द चुनकर सही उत्तर के विकल्प को चुनिए। मतलब विलोम शब्द बताना, जैसे कि पैंसठवा है, अवनत का विलोम शब्द क्या होता है? अवनत का विलोम शब्द क्या होता है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, उन्नत होता है। अवनत का क्या होता है? उन्नत। अगला है अर्वाचीन का विलोम शब्द क्या होगा? अर्वाचीन का हो जाएगा ऑप्शन बी प्राचीन। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन गंगा का पर्यायवाची नहीं है? चार ऑप्शन दिए गए तो त्रिवेणी, बाकी के तीन आपके राइट आंसर हो जाएंगे। भागीरथी गंगा का पर्यायवाची है, मंदाकिनी भी है और सुरसरिता भी है। अगला है पीढ़ी दर पीढ़ी चला आने वाला, इसके लिए एक समुचित शब्द कौन सा होगा? तो अनबयागत हो जाएगा, अनबयागत ये हो जाएगा पीढ़ी दर पीढ़ी चला आने वाला। अगला है पवन का संधि विच्छेद कौन सा है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा पोधन अन।
नेक्स्ट है, अवनी का विलोम शब्द बताओ। अवनी का विलोम शब्द क्या होता है? ऑप्शन बी अंबर। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा व्यंजन संघर्षी है? तो ऑप्शन डी हा व्यंजन। अगला क्वेश्चन है बहत्तरवा, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो शुद्ध वाक्य इसमें कौन सा है? तो एक एक ऑप्शन चेक करते हैं। पहला ऑप्शन है, समाज की वर्तमान दशा चिंताजनक है, चिंताजनक है, तो आपका ये सही राइट आंसर हो जाएगा। बाकी के तीन जो ऑप्शन है वो आपके गलत हो जाएंगे। आप पढ़ सकते हैं, मैंने तरह तरह के रेशम के कपड़े पसंद किए, ये गलत। तुम्हारी दृष्टि तुम्हारी पुस्तक पर होनी चाहिए, ये भी गलत। इस ग्रंथ का निर्माण तुलसीदास ने किया, ये भी गलत। अगला है तिहत्तरवा, शुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो पहला ऑप्शन चेक करते हैं, साहब ने कहा है कि किसी को अंदर ना जाने दिया जाए, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी के तीन ऑप्शन गलत हो जाएंगे, जैसे कि बी है, इस समय मोहन की आयु बीस वर्ष है, ये आपका गलत। वे चाहें भले ही ना आए पर तुम्हें आना होगा, ये भी गलत। मध्यकालीन युग में कलाओं की बहुत उन्नति हुई, ये भी गलत। अगला है राम वृक्ष बेनीपुरी की रचना माटी की मूर्तें किस साहित्यिक विधा से संबंधित है? ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, रेखा चित्र से संबंधित है, रेखा चित्र से। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी बोली पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? चार ऑप्शन आपके दिए गए हैं, तो ऑप्शन सी मगही जो है वो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है। अगला है भारतेंदु हरिश्चंद्र का कौन सा नाटक बंगला भाषा में अनुदित है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी विद्या सुंदर, ये जो है बंगला भाषा में अनुदित है। अगला है मुगल बादशाह शाहजहां ने किस कवि को महाकवि राय की पदवी दी थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी सुंदर। अगला रिक्त स्थान में उचित शब्द भरें, जैसे कि व्यंग लेखक सामाजिक, और यहाँ पर क्या भरेंगे? पर तीखा प्रहार करता है, तो यहाँ पर क्या भरेंगे? ऑप्शन डी अनुरूपता पर। नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि हैं? चार ऑप्शन आपके बने हैं, तुलसीदास है नहीं, रहीमदास नहीं, मलिक मोहम्मद जायसी नहीं, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कबीरदास। ये हैं ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि।
अगला है जयचंद्र प्रकाश नामक महाकाव्य के लेखक हैं। तो ऑप्शन सी भट्ट केदार। अगला मैथिली शरण गुप्त का संबंध आधुनिक काल के किस युग से है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए द्विवेदी युग। अगला ठिठुरता हुआ गणतंत्र इस व्यंग संग्रह के व्यंग्यकार हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी हरिशंकर परसाई। अगला निम्नलिखित रचनाओं को उनके साहित्य की विधा के साथ सुमेलित करके सही उत्तर चिन्हित कीजिए। जैसे कि रचना है एक में एक में साहित्य की विधा और कोट के माध्यम से आपको मिलान करना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन सी। पहला है निर्मला। निर्मला क्या है? तो एक उपन्यास है। फिर चिता के फूल। चिता के फूल क्या है? निबंध। फिर है वरदान। वरदान क्या है? कहानी। फिर भारत दुर्दशा, ये है नाटक। अगला है बच्चे बस से पाठशाला जाते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी अपादान कारक। अगला है वाचस्पति किस समास का समस्त पद है? वाचस्पति जो है वो बहुव्रीहि समास का समस्त पद है। अगला है वह लाचार है क्योंकि वह अंधा है, इस वाक्य में कौन सा अव्यय है? तो ऑप्शन ए कारणवाचक। क्योंकि वह अंधा इसीलिए वह तो लाचार है, तो कारणवाचक अव्यय हो जाएगा। निर्देश है प्रश्न संख्या सत्तासी एवं अट्ठासी के लिए निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द चुनिए। जैसे कि समुद्र का पर्यायवाची क्या होगा? ऑप्शन डी अर्णव। क्या हो जाएगा? अर्णव। अगला है सौदामिनी, इसका पर्यायवाची क्या होगा? तो ऑप्शन ए विद्युत। अब निर्देश है प्रश्न संख्या नवासी से इक्यानवे तक। नीचे कुछ वाक्यांश अथवा वाक्यखंड दिए गए हैं, उनके साथ साथ एक शब्द के लिए चार विकल्प दिए गए हैं, आपको सही विकल्प का चयन करना है। जैसे कि है जिसे बुलाया ना गया हो उसको क्या कहेंगे? अनाहूत कहेंगे। क्या कहेंगे? अनाहूत। अगला है स्त्री जो अभिनय करती हो उसको क्या कहते हैं? अभिनेत्री कहते हैं, ऑप्शन सी। अगला है आशा से बहुत अधिक, तो ऑप्शन ए आशातीत कहलाता है। अगला उलटफेर होना का अर्थ क्या होता है? तो ऑप्शन डी परिवर्तन होना।
नेक्स्ट है, अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना का अर्थ क्या है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, स्वयं अपने को हानि पहुंचाना। नेक्स्ट है, वह स्त्री जिसकी कोई संतान ना हो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, कार्य को नए ढंग से करने की पद्धति क्या कहलाती है? ऑप्शन सी, नवीनीकरण पद्धति कहलाती है, नवीनीकरण। अगला है, समय की दृष्टि से अनुकूल क्या कहलाएगा? ऑप्शन डी, समयानुकूल। अगला है, गद्यांश में प्रयुक्त शब्द प्रण का समानार्थी निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन बी, सुदृढ़। अगला, दिन का विलोम शब्द क्या होता है? दिन का विलोम शब्द होता है ऑप्शन ए, रात होता है। नेक्स्ट है, कान का कच्चा मुहावरे का अर्थ बताओ। तो ऑप्शन ए, जल्दी विश्वास करने वाला। और आज का लास्ट है, आस से कौन सा शब्द संबंधित है? ऑप्शन ए, पास। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद।